हेलो फ्रेंड्स, इतिहास अड्डा के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हमने जो क्वेश्चन श्रृंखला शुरू करी है राजस्थान के इतिहास, राजस्थान की ज्योग्राफी, भारत का इतिहास, भारत की ज्योग्राफी, साइकोलॉजी, हिंदी, यानी कि अध्यापक भर्ती परीक्षाएं जितनी भी है उन सबको टारगेट करते हुए आप लोगों के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो कि एक थ्योरी की क्लास, यानी कि तुम्हारे लिए फुल पैक्ड लेक्चर के साथ साथ में क्वेश्चंस एमसीक्यूज आपके साथ लेकर आए हैं। उसमें से कुछ क्वेश्चंस तो आप लोगों के लिए चैनल पर डाल दिए गए हैं और सबसे बढ़िया बात तो दोस्तों ये है कि आप लोग काफ़ी अच्छे से इंटरेस्ट ले रहे हैं, आप लोग आंसर दे रहे हैं, साथ ही साथ में आप लोग वेट करते रहते हैं कि कब से क्लास आएगी, मैसेज कर देते हो, बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। इसी तरीके का प्यार बनाते रहिए और लोगों के अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी करते रहिए। आज का जो क्वेश्चन है अपना वो है, और टॉपिक भी आज का जो है राजस्थान के पुरातात्विक स्रोत। राजस्थान के जो पुरातात्विक स्रोत है, यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों हमेशा पूछा जाता है, कोई ना कोई एक अभिलेख, सिक्का, किसी भी तरीके के क्वेश्चंस यहाँ से बनते ही बनते हर एग्जाम में आता है। अध्यापक भर्ती परीक्षाओं की अगर बात करें तो इवन की और भी जो एग्जाम्स होते हैं राजस्थान में, कोई सा भी, जैसे राजस्थान सब इंस्पेक्टर का एग्जाम ले लीजिए या फिर Assistant Professor का ले लीजिए या फिर School Lecturer का ले लीजिए, कोई सा भी जो अध्यापक भर्ती परीक्षाएं भी है उसमें से यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है दोस्तों। इसलिए ये महत्वपूर्ण टॉपिक है और यहाँ से जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे आपके लिए मैं जितना हो सकता है कोशिश करूंगा कि महत्वपूर्ण चीज़ों को आपके लिए लेकर आऊँ। तो अधिक से अधिक दोस्तों के साथ SHARE करते रहिए दोस्तों, और आप क्वेश्चन का आंसर भी देते रहिए तैयारी के लिए। <clears throat> तो देखो, अभिलेख जो प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करता है। यह अभिलेख कौन सा अभिलेख है जो प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करता है? महत्वपूर्ण है दोस्तों ये क्वेश्चन। तो दोस्तों आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा? गोसुंडी अभिलेख, बुच बुच कला अभिलेख, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख या फिर घटियाला अभिलेख। बताइए, देखें आंसर आपको कितने आंसर आ रहे हैं अब तक और कितने इसके जवाब दे पाते हो आप लोग। तो देखिए, इसका बुच कला जो अभिलेख है यह है जोधपुर में, आप सबको पता है जोधपुर में अभिलेख है ये। यानी कि जो भागवत संप्रदाय की हमें लगभग जानकारी मिलती है कहीं से भी तो वो दक्षिणी राजस्थान से मिलती है, दक्षिणी राजस्थान से मिलती है। और दक्षिणी राजस्थान का मतलब आप मेवाड़ समझ सकते हो, मेवाड़ समझ सकते हो। और मेवाड़ में जो गोसुंडी अभिलेख है दोस्तों, ये गोसुंडी अभिलेख से हमें राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की जानकारी मिलती है। और गोसुंडी अभिलेख जो है चित्तौड़ में है, गोसुंडी अभिलेख चित्तौड़ में है। और यहां से कृष्ण, वासुदेव और शंकर संकर्षण की जानकारी मिलती है, यानी कि यहां से भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि होती है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन था दोस्तों। अभिलेख जो प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करता है वो है गोसुंडी अभिलेख जो है चित्तौड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? बताओ, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सीधा भी है हालांकि, लेकिन इसमें आप लोग अगर एक बहुत बड़े अनेक क्वेश्चन इसमें से बनते हैं। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति मतलब कीर्ति स्तंभ कहाँ है? पहले तो इस पर जो लिखा हुआ है, कुछ लेख लिखा हुआ है कीर्ति स्तंभ पर, और उस स्तंभ पर जो लेख लिखा हुआ है कुछ राजाओं के बारे में जानकारी मिलती है मेवाड़ के। तो ये कुंभा के समय लिखा गया, सबसे पहला तो कुंभा के समय का, कुंभा के समय लिखा गया ये कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति, और मेवाड़ में ही है ये भी। और इसके कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता जो थे अत्रि कवि, अत्रि कवि थे। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता अत्रि कवि थे। और इसको कीर्ति स्तंभ जो है इसको हिंदू मूर्तिकला का, हिंदू मूर्तिकला का विश्वकोश, हिंदू मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है इसको। कीर्ति स्तंभ जो है इसको हिंदू मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है। साथ में ही यहां से नौ मंजिल है, ये नौ मंजिल है। कुंभा की विजयों की जानकारी, कुंभा जो है इसकी विजयों की जानकारी, संगीत में रुचि, संगीत में रुचि और इनके कुछ ग्रंथ है जैसे संगीत राज, नीति शतक की जानकारी और इसकी कुछ उपाधियां, कुंभा की कुछ उपाधियां हैं। कुंभा की कौन कौन सी उपाधियां हैं जिनमें कुछ उपाधियों में जिसे हिंदू सुल्तान, हाल गुरु, हाल गुरु, दान गुरु, और भी अनेक उपाधियां हैं। मोटे तौर पर कहा जाए तो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति जो है कुंभा से संबंधित है। कुंभा के समय इसका निर्माण किया गया था और इसमें मूर्तिकला का विश्वकोश कहा गया था। नौ मंजिला है जिसमें कुंभा की विजयों की जानकारी मिलती है, संगीत में उसकी रुचि को बताता है ये, साथ में ही उसके कुछ ग्रंथों की जानकारी देता है, उसकी कुछ उपाधियां हिंदू सुल्तान संघ और उसके साथ साथ हाल गुरु, दान गुरु, जो भी उसकी उपाधियां थी उसके बारे में ये जानकारी देता है। महत्वपूर्ण था कि कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे, थे कवि अत्रि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, और वो क्वेश्चन है कि निम्न कथनों में से कौन सा या कौन से कथन चीरवा अभिलेख के बारे में, शिलालेख के बारे में सही है। चीरवा का शिलालेख, चीरवा शिलालेख के बारे में ये जानकारी दी गई है दोस्तों। और चीरवा शिलालेख सबसे महत्वपूर्ण चीज इसके बारे में देखे, देख, बताओ, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कोट भी दिए गए नीचे, इनमें से चूज करना है कि कितने सही है कितने गलत है। यह बारह सौ तिहत्तर ईस्वी में संस्कृत भाषा में उत्कीर्ण है। ऑप्शन रत्न प्रभु सूरी इसके प्रशस्तिकार थे। फिर है इसके शिल्पी देहल देलहण थे। अग्निकुंड कुंड से अग्निकुंड से उत्पन्न राजपूतों का इसमें उल्लेख है। तो बताओ दोस्तों, सबसे पहले तो जो मैंने कल इससे पहले की क्लासों में आप लोगों को बताया है कि जब भी आप क्वेश्चंस को सॉल्यूशन करो और इस तरह के कूट का जहां पर अधिकतम प्रयोग होता है वहां पे सबसे पहले एक चीज देखिए क्वेश्चन सॉल्यूशन में हमेशा कि कौन सा गलत हो सकता है इसमें से जो आपको पता चलता है। अब एक बात मैं तुमसे पूछता हूं कि जब मैं आप लोगों को राजस्थान का इतिहास पढ़ा रहा था और मैं ये भी आप लोगों को बताया था कि पृथ्वीराज चौहान के बारे में क्लासेज में बहुत पढ़ा है, indian history के समय भी, राजस्थान history के समय भी। पृथ्वीराज चौहान के समय मैंने आपको बताया था कि चंद्रबरदाई करके एक विद्वान थे, उन्होंने पृथ्वीराज रासो के साथ साथ में विद्वान जो है राजपूतों की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों में एक सिद्धांत दिया था और वो सिद्धांत था चौहानों का अग्निकुंड से उत्पत्ति का सिद्धांत चंद्रबरदाई के द्वारा। तो अब एक चीज बताओ, ये जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन चीरवा शिलालेख के बारे में सही है, अब उसमें से अग्निकुंड से उत्पन्न राजपूतों का इसमें उल्लेख है क्या? इसमें उल्लेख है नहीं है ना, क्योंकि यह उल्लेख जो है, यह उल्लेख जो कहा गया है चंद्रबरदाई जो था उसके द्वारा अपनी किताब में उल्लेख किया गया है। तो सबसे पहला तो यही गलत है इसमें। अब अगर यह गलत है तो इसका मतलब चार चार किस में आ रहा है, चार किस किस में आ रहा है ये बताओ आप। इसमें भी चार आ रहा है तो ये भी गलत हो गया, इसमें भी आ रहा है तो ये भी गलत हो गया, इसमें भी आ रहा है तो ये गलत हो गया। ये देख लो आपको एलिमिनेशन यहीं पे बैठ गया।
ऊपर के तीनों सही है। अगर आपको थोड़ा सा भी सब्जेक्ट के बारे में ज्ञान है, बहुत सारी चीजें जब भी आप पढ़ो तो आंख कान नाक सब खोल करके पढ़ा करिए, जिससे आपको इस तरह का क्वेश्चन अगर आता है तो वहां पे मैंने पहले भी बोला है कि जो गलत है उसको सबसे पहले ढूंढो कि इसमें गलत क्या होगा, सही तो अपने आप ही दिखेगा ना फिर। अब आप, आप बताओ कि इस तरह का जब कूट आता है तो अगर ये ही गलत है इसमें से तो सही क्या हो गए, तीनों सही हो गए। अब एक बात बताओ, अगर ये गलत है तो ये किस किस में आ रहा है, जिसमें भी ये आंसर आ, ये चार नंबर आ रहा है जिस जिसमें भी ऑप्शन में, वो चार नंबर तो सही हो ही नहीं सकता है, क्योंकि अग्निकुंड के सिद्धांत की जानकारी कौन देता है, चंद्रबरदाई। ठीक है, तो चंद्रबरदाई की किताब में जानकारी है, इसमें तो है नहीं, तो इसका मतलब ये, ये और ये तीनों सही है। यानी कि बारह सौ तिहत्तर ईस्वी में चीरा चीरवा जो शिलालेख था संस्कृत भाषा में उत्कीर्ण किया गया। इसके जो प्रशस्तिकार थे वो थे रत्न प्रभु सूरी, और इसका जो शिल्पी था वो देलहण था। आ गया समझ में? इस तरीके से क्वेश्चंस का सॉल्यूशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किस शिलालेख या प्रशस्ति में मुगल मेवाड़ संधि का वर्णन है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सबसे पहले तो यह बताओ कि मुगल मेवाड़ संधि कब हुई थी? क्या महाराणा प्रताप के समय मुगल मेवाड़ संधि हो गई थी या इससे पहले भी हुई है क्या मुगल मेवाड़ संधि? कौन सी मुगल मेवाड़ संधि की ये बात हो रही है? देखो इनमें से जो चीजें लिखी गई है उस समय की जानकारी रखो। पहले ही मैंने आपको बोला है कि एलिमिनेशन क्वेश्चंस का आप देखो कि इसमें क्या है। आप देखो यहां पे देखना है कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति कुंभा से संबंधित है ना, आप सबको पता है ना कुंभा से संबंधित है। और कुंभा के समय मुगल साम्राज्य था क्या? था ही नहीं, है ना, तो ये तो हटाओ। अब दूसरी चीज है कि राजसिंह प्रशस्ति, फिर एक कुंभलगढ़ शिलालेख, मुगल मेवाड़ संधि के बारे में वर्णन की गई है। मुगल मेवाड़ संधि कब हुई थी? मुगल मेवाड़ संधि जो हुई थी सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में राणा अमर सिंह के समय। अमर सिंह जो थे महाराणा प्रताप के पुत्र, उनके समय हुई थी सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में मुगल मेवाड़ संधि हुई थी। मतलब उनको मानना पड़ा एक तरीके से, काफी अपमानित उन्होंने महसूस किया, बाद में उनकी डेथ ही हो जाती है। और इधर जो मुगल शासक था इस वक्त वो था, इस वक्त मुगल शासक जो था जहांगीर। अब इस वक्त की जानकारी जो भी मिलती है हमें, बाद के शासकों ने इसकी जानकारी दी, यानी कि मुगल मेवाड़ संधि की जानकारी जो हमें मिलती है वो राज प्रशस्ति से मिलती है। राज प्रशस्ति मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के समय महत्वपूर्ण एक प्रशस्ति लिखी गई थी। प्रशस्ति का मतलब एक पत्थर पर भी हो सकती है, वो वो दीवार पे भी हो सकती है, किसी भी तरीके से लिखा गया, वर्णन किया गया या उनकी उपलब्धियों के बारे में। प्रशस्ति होती क्या है, सबसे पहले तो आप लोगों को अगर नहीं पता तो यह भी बता देते हैं कि प्रशस्ति क्या होती है। प्रशस्ति एक तरीके का प्रशंसा राजा के बारे में, उसकी उपलब्धियों के बारे में, उसके जीवन चरित्र के बारे में, आ, उसके वंश के बारे में, जो भी वंशावलियों के बारे में जो भी उत्कीर्ण किया जाता है एक लेख में, उन सबको प्रशस्ति कहा जाता है। कभी-कभी प्रशस्ति प्रशंसा पात्र के रूप में, प्रशंसा के रूप में भी यूज की जाती है। तो कुछ प्रशस्तियां उन राजाओं के तत्कालीन समय की बहुत अच्छी जानकारी के स्रोत भी होते हैं और कुछ आ, की जानकारी के लिए हमें तत्कालीन दूसरे स्रोतों पर भी देखना पड़ता है। तो प्रशस्ति उसको कहते हैं, यानी कि एक तरीके का राजा के बारे में वर्णन की जान, जानकारी देने वाला एक लेख है जो पत्थर पर, दीवार पर या फिर किसी भी जगह पर लिखा गया है तो उसको प्रशस्ति कहा गया है। पत्थर पर, दीवार पर, किसी पे भी लिखा जा सकता है इनमें से, तो वो है प्रशस्ति। तो ये प्रशस्ति थी राज सिंह प्रशस्ति जो है महाराणा राज सिंह के समय की, महाराणा राज सिंह के समय, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के समय लिखी गई थी और इससे मुगल मेवाड़ संधि की जानकारी हमें मिलती है। <clears throat> बिजोलिया अभिलेख किस वंश के इतिहास की जानकारी का महत्वपूर्ण साधन है? अब बिजोलिया अभिलेख के बारे में सभी जानते हैं कि बिजोलिया क्या है, बिजोलिया शिलालेख है या कुछ ब्राह्मणों के बारे में कि ब्राह्मणों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण किसमें कहा गया है, वत्स राजपूतों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण, सॉरी राजपूत जो है उनको वत्स गोत्रीय ब्राह्मण किस अभिलेख में कहा गया है, किस कहां से ये जानकारी मिलती है। क्वेश्चन बहुत बार इससे पहले के अनेक जो भी एग्जाम हुए उनमें आ चुका है, बड़े बड़े एग्जामों में Assistant Professor, School Lecturer या इन सभी के एग्जामों में क्वेश्चन आ चुका है और कुछ मिलान के क्वेश्चन भी है, वहीं से मैंने क्वेश्चन बनाया है। और ये मोटा मोटा आप बता के बताएंगे मुझे ऑप्शन में कि राठौड़, सिसोदिया, चौहान और प्रतिहार। बिजोलिया अभिलेख किस वंश के इतिहास की जानकारी का महत्वपूर्ण साधन है? राठौड़ों के बारे में जानकारी देता है क्या बिजोलिया अभिलेख? बिजोलिया शिलालेख में ही या बिजोलिया अभिलेख में ही अभिलेख में ही जो 1170 ईस्वी का है, राजपूतों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण, वत्स गोत्रीय ब्राह्मण कहा गया। इसलिए चौहानों की ये जानकारी देता है। चौहान जो वंश है, चौहान वंश स्पेशली उनको वत्स गोत्र ब्राह्मण बताया गया है। तो जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत हो गया, ये चौहानों के बारे में जानकारी देता है। वत्स गोत्र ब्राह्मण बताया गया यहाँ पर चौहानों को, यानी कि राजपूतों को। बिजोलिया शिलालेख, बिजोलिया वर्तमान में भीलवाड़ा में है, राजस्थान का भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में बिजोलिया है, तो वहां से 1170 ईस्वी का ये शिलालेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजोलिया लेख के अनुसार सांबर झील का निर्माण किसने करवाया था? बिजोलिया अभिलेख में यह भी बात उनकी है कि सांबर झील जो थी या चौहानों की, की जानकारी किनकी देता है? चौहानों की देता है। तो चौहानों के बारे में जानकारी देने का मतलब चौहानों के बारे में लगभग लगभग पूरी जानकारी ये देता है। तो सांबर झील की का निर्माण किसने करवाया था, तो इसके बारे में भी इसमें जानकारी दी गई है। इसके अनुसार अर्णोराज ने अर्णोराज ने सॉरी वासुदेव जो था इसने सांबर झील का निर्माण कराया था। वासुदेव चौहान जो थे इन्होंने इसका सांबर झील का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख या शिलालेख जिला सुमेलित नहीं है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि सुमेलित नहीं है, सुमेलित कौन सा नहीं है। ऐसे क्वेश्चन मैं पहले भी लेके आया था आपके लिए। देखो मानमोरी अभिलेख कहाँ है? सबको पता है मानमोरी चित्तौड़ में है और मौर्य वंश की जानकारी देता है। चित्तौड़ में मौर्य वंश के मौर्य वंश की जानकारी देता है ये, ठीक है। और चित्तौड़ दुर्ग के निर्माण किसने करवाए? चित्रांग मौर्य की जानकारी ये देता है वहां पर। इसके बाद में बसंतगढ़ दुर्ग जो है सिरोही में है, सिरोही में है बसंतगढ़ का दुर्ग, कुंभा ने इसका पुनर्निर्माण करवाया। और चीरवा का अभिलेख कहाँ पर है? उदयपुर में ही अवस्थित है चीरवा अभिलेख। इससे पहले एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, तो चीरवा अभिलेख जो है उदयपुर में है। और घटियाला जो शिलालेख है ये ये जैसलमेर में न होकर के जोधपुर में है। घटियाला शिलालेख जोधपुर में, और इससे गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी मिलती है। गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी, तो गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी हमें कहां से मिलती है? वो मिलती है हमें घटियाल, घटियाला माता जो का नाम तो सुना ही होगा आप लोगों ने, वही घटियाला माता के मंदिर में ये लेख लिखा हुआ है, गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी देता है। मानमोरी वंश अभिलेख जो है चित्तौड़ में मौर्य वंश की जानकारी देता है, चित्रांग मौर्य द्वारा इसके किले निर्माण की भी जानकारी में मिलती है। बसंतगढ़ अभिलेख सिरोही में है, चीरवा उदयपुर में, जिसके बारे में जानकारी बता चुका हूं आपको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता है। मैं आप लोगों को बता चुका हूं ऑलरेडी कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति कहाँ पर है, किसने इसका निर्माण करवाया था, कैसे हैं। मैं सॉरी कुंभलगढ़ प्रशस्ति का नहीं बताया था, मैंने आपको कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के बारे में बताया था। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता महाराणा सांगा थे क्या? ये तो राजा थे, ये खुद नहीं थे। इसके बाद में खुद कुंभा भी नहीं थे, ठीक है। कवि महेश या महेश्वर भट्ट इसके रचयिता थे। तो कुंभलगढ़ प्रशस्ति भी महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछी गई है एग्जामों में, और आपको याद होना चाहिए कि यह प्रशस्ति क्या है, कि किस तरह की। मैंने आपको बताया, आप गांव में जानते हो, अगर जागा गांव में जागा आते रहते हैं और आपके वंश के बारे में सुबह से लेकर 10-11 बजे तक वो गुणगान करते रहते हैं, बताते रहते हैं कि आपके पिता का पिता का पिता पिता कौन था, आपका क्या वंश है, आपका क्या गोत्र है। उसी तरीके की जिस तरह से प्रशस्ति का गान करता है, बताता है, उसी तरीके से इन प्रशस्तियों में भी उनकी वंशावलियों की के बारे में जानकारी दी हुई होती है, उनकी विजयों के बारे में जानकारी दी हुई होती है, उनके संबंध कहाँ कहाँ से रहा है, उनका उद्भव यानी कि वो कहाँ से कहाँ से आए हैं, उनका जन्म कहाँ पर हुआ है, उन सब की बारे में एक एक राजा के बारे में जानकारी दी हुई होती है। तो कुंभलगढ़ प्रशस्ति से कुंभा के बारे में भी जानकारी मिलती है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों की जाबालीपुर, शाकंभरी, श्रीमाल जैसे प्राचीन नगरों का उल्लेख किस शिलालेख में है? बहुत महत्वपूर्ण है और यह क्वेश्चन पहले एग्जामों में आ चुका है। जाबालीपुर, शाकंभरी, श्रीमाल जैसे प्राचीन नगरों का उल्लेख किस शिलालेख में है? तो जो चीरवे का शिलालेख है दोस्तों, इसमें मैंने आपको बताया कहां पर है ये, जयपुर। तो इस अभिलेख से जाबालीपुर यानी कि जालोर, जालोर, जाबालीपुर मतलब जालोर, जाबालीपुर, जालोर और शाकंभरी, आप सबको पता है शाकंभरी कौन है। शाकंभरी माता भी है और शाकम, शाकंभरी सांबर को कहते हैं, सांबर के बारे में जानकारी देता है ये। और श्रीमाल, ये भीनमाल वाला जो है वो एरिया। तो इन सब की जानकारी किसमें मिलती है? चीरवा शिलालेख से इसके बारे में जानकारी हमें मिलती है। बहुत महत्वपूर्ण है तीनों ही नगरों की। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि बिजोलिया शिलालेख के किस चौहान नरेश के काल का है? बिजोलिया शिलालेख किस चौहान नरेश का काल का है? बिजोलिया शिलालेख पृथ्वीराज चौहान जो है उनके पिताजी के समय का शिलालेख है। उनके पिताजी कौन थे? सोमेश्वर। उनके पिताजी का नाम सोमेश्वर था और उन सोमेश्वर के समय का बिजोलिया शिलालेख है। और चौहान नरेश जो पूछा गया है इसमें उसका आंसर हो जाएगा सोमेश्वर। बिजोलिया शिलालेख किस चौहान नरेश के काल का है? तो सोमेश्वर। सोमेश्वर किसके पिता थे? पृथ्वीराज। पृथ्वीराज तृतीय के पिताजी थे सोमेश्वर। अजयराज चौहान, ये भी चौहान शासक है, ये पृथ्वीराज प्रथम, द्वितीय, तृतीय ऐसे करके बहुत सारे थे। तो सोमेश्वर के समय का बिजोलिया शिलालेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो यह है कि आबू के अभिलेख के लेखक कौन है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। सबसे पहली बात तो है कि आबू के अभिलेख का दूसरा नाम क्या है, आबू का अभिलेख कहां पर मिला है, आबू का अभिलेख किस तरीके से इसके बारे में जानकारी दी गई है। सबसे पहले मैं बताता हूं आपको, आबू के अभिलेख जो है आपने देखा होगा वास्तुपाल व तेजपाल के द्वारा आबू कहां पर है? सिरोही। सिरोही में मन, जैन मंदिर का निर्माण करवाया, जैन मंदिर का निर्माण। और यहां पर इस मंदिर में नेमिनाथ जी की मूर्ति है, नेमिनाथ जी का मंदिर है। नेमिनाथ के मंदिर में, नेमिनाथ जी के मंदिर में अभिलेख है, इसलिए इस अभिलेख को कौन से आबू के अभिलेख को नेमिनाथ अभिलेख भी कहते हैं, नेमिनाथ अभिलेख भी कहते हैं। ये 1230 ईस्वी का अभिलेख है, 1230 ईस्वी का अभिलेख है ये नेमिनाथ अभिलेख। तो आप लोगों को समझ में आ गया कि आबू के अभिलेख के लेखक कौन है, ये तो बाद में बताएंगे अभी। लेकिन जो वास्तुपाल तेजपाल के द्वारा आबू जो सिरोही है वहां पर जैन मंदिरों का निर्माण कराया गया था और वहां पर नेमिनाथ जी का मंदिर में ये लेख उत्कीर्ण है, इसलिए इसको नेमिनाथ अभिलेख भी कहते हैं, नेमिनाथ प्रशस्ति भी कहते हैं, 1230 ईस्वी का। और इसी मंदिर में शुभचंद्र जो थे, शुभचंद्र, इनके द्वारा इस अभिलेख में या फिर इस अभिलेख का उत्कीर्ण करवाया गया था। तो शुभचंद्र बहुत महत्वपूर्ण नाम है, नेमिनाथ प्रशस्ति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपराजित के शिलालेख के रचयिता कौन थे? अपराजित का शिलालेख ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। अपराजित गुहिल वंश के शासक या मेवाड़ के शासक अपराजित के बारे में जानकारी देता ही है। और ये दामोदर नाम के एक विद्वान उसके तत्कालीन प्रशस्तिकार जो थे उनके द्वारा इनकी रचना की गई थी। अपराजित का शिलालेख जो है ये मेवाड़ के शासक, मेवाड़ के शासक अपराजित के समय जो दामोदर है उनके द्वारा लिखा गया था। समय दामोदर, दामोदर द्वारा उत्कीर्णित, उत्कीर्ण किया गया। तो मेवाड़ के शासक दामोदर के द्वारा इस लेख का निर्माण करवाया गया, उत्कीर्ण करवाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राय सिंह की प्रशस्ति का संबंध निम्न में से किससे है? राय सिंह प्रशस्ति, राय सिंह प्रशस्ति का संबंध जो है किस निम्नलिखित में से किससे है? तो ऑब्जेक्टिव्स देखो पहले, राय सिंह बीकानेर का राजा था और राय सिंह की प्रशस्ति भी यही होगी। इसका मतलब राय सिंह प्रशस्ति भी आ जाता है यहाँ पर कभी कभी, राय सिंह प्रशस्ति, हालांकि वही नाम है राय सिंह प्रशस्ति, बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखो जयपुर के शासकों से बीकानेर में किसी शासक का, सॉरी जयपुर के किसी शासक का नाम था कि राय सिंह। पहले तो थोड़ा दिमाग ऐसे भी लगाया करो, बीकानेर के शासकों से, उदयपुर के शासकों से, कोटा के शासकों से। तो आप लोगों को मोटा मोटा आइडिया लग गया होगा कि जब भी राजस्थान का इतिहास पढ़ा है कि राय सिंह तो बीकानेर में हुआ था, यहां तो था ही नहीं, है ना। तो बीकानेर के शासकों के बारे में राय सिंह प्रशस्ति जानकारी देता है। बीकानेर के शासक, बीकानेर के शासक राय सिंह के सेनापति कह सकते हैं करमचंद द्वारा, चंद द्वारा यह प्रशस्ति का तो निर्माण केवल इसी के द्वारा, राय सिंह के द्वारा ही कराया गया था। लेकिन जूनागढ़ दुर्ग जो है, जूनागढ़ दुर्ग, बीकानेर के दुर्ग को जूनागढ़ दुर्ग कहते हैं, जिसको लाल किला, लाल महल भी कहा जाता है ना। तो जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण करमचंद की देखरेख में करवाया गया था, लालगढ़ भी कहते हैं इसको।
लालगढ़। बीकानेर के शासक राय सिंह के समय, और यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण है कि बीकानेर के संस्थापक राव बीका से लेकर के राय सिंह तक के शासकों की जानकारी हमें मिलती है। तो महत्वपूर्ण स्रोत है ये बीकानेर के शासकों की जानकारी का। इससे हमें राय सिंह प्रशस्ति थे राव बीका से लेकर राव बीका से लेकर राय सिंह तक के शासकों की जानकारी मिलती है। जानकारी का स्रोत, जानकारी का स्रोत। बीकानेर की स्थापना राव बीका के द्वारा की गई थी, तो वहां से लेकर के जो राय सिंह जी थे यहां तक की इससे जानकारी हमें मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी देता है? कौन सा अभिलेख, कौन सा अभिलेख जो है मंडोर के प्रतिहारों की जानकारी देता है? अब आप लोगों को यह तो पता ही चल गया होगा कि संबोली, अर्थुणा या फिर बीजापुर, घटियाला ये कहां पर अवस्थित है। जगहों के घटियाला नाम तो बहुत बार पहले आ चुका है, आप लोगों को पता है, तो अगर आ चुका है तो अंदाजा भी लगा सकते हैं बहुत बार। अर्थुन, अर्थुना कहां पर है यह भी, तो इसमें जो आंसर होगा वो घटियाला अभिलेख आंसर होगा। मंडोर, मंडोर कहां पर है? जोधपुर में। मंडोर जो है जोधपुर, और जोधपुर में मंडोर में आरंभिक गुर्जर प्रतिहार शासकों की राजधानी थी मंडोर। आरंभिक गुर्जर प्रतिहारों की जो प्रतिहार शासक थे उनकी राजधानी मंडोर थी, और मंडोर जो है इसके गुर्जर प्रतिहारों की जानकारी देने का स्रोत अगर होगा तो घटियाला शिलालेख जो है यह भी है। मैंने पहले बताया कि घटियाला शिलालेख से गुर्जर प्रतिहारों की जानकारी में मिलती है, है ना। और मंडोर उनकी प्रारंभिक राजधानी में भी मानी जाती है, तो इसका आइडिया लगा सकते हैं घटियाला अभिलेख, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि घटियाला शिलालेख किस भाषा में लिखा गया है। फिर वही बात, घटियाला शिलालेख के बारे में जो है हमें जितनी जानकारी हो सकती है वो क्वेश्चन बने हैं, क्योंकि पहले भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो वहां से क्वेश्चन बनाया कि घटियाला शिलालेख किस भाषा में लिखा गया, भाषा पूछा गया है, लिपि नहीं भाषा। तो भाषा जो है हिंदी नहीं थी तब, मारवाड़ी में था क्या? नहीं, फारसी में भी नहीं था, यह था संस्कृत में। घटियाला शिलालेख संस्कृत भाषा में लिखा गया था। गुर्जर प्रतिहारों के समय संस्कृत भाषा का ही ज्यादा प्रचलन था।
अभिलेख जो प्रतिहार शासक कक्कुट कक्कुक की आभीरों पर विजय का दावा करता है, बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। जो कक्कुक है, जो प्रतिहार शासक कक्कुक की आभीरों पर विजय का दावा करता है, वो कौन सा अभिलेख है? अब इसमें <clears throat> चीरवा अभिलेख भी आया हुआ है, इसमें घटियाला अभिलेख भी आया हुआ है, दोनों ही हैं। फिर अर्थुना वही ऑप्शन में और एक बिजोलिया भी आया हुआ है। तो गुर्जर प्रतिहारों के बारे में हालांकि राजपूत शासकों से संबंधित है, लेकिन ये किन से संबंधित है? राजपूतों में चौहानों से संबंधित है, एक नहीं, चौहानों से संबंधित है बिजोलिया शिलालेख, आप सबको पता है। अर्थुना माता मंदिर है, ठीक है, ये भी एक तरीके से गुर्जर प्रतिहारों की भी जानकारी मिलती है यहाँ से। लेकिन जो कक्कुक है, इसमें जो पूछा गया है कि कक्कुक की आबो आभीरों पर विजय की जानकारी किस अभिलेख से मिलती है, महत्वपूर्ण यह है। तो इस अभिलेख में जो आंसर आएगा वो भी घटियाला अभिलेख ही आएगा। अब घटियाला अभिलेख से ही इसकी जानकारी मिलती है कि कक्कुक जो था कि आभीरों पर विजय की जानकारी किससे मिलती है, तो यह जो मिलेगी ये घटियाला अभिलेख से ही मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि निम्न में से कौन सा अभिलेख शिलालेख और जिला सुमेलित नहीं है। अब बताओ मुझे कि कौन सा, मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि सुमेलित नहीं है। पहले तो यह देखना है कि सुमेलित कौन कौन से है और कौन कौन से नहीं है। आप लोगों को मैंने बताया है कि चीरवा का अभिलेख कहाँ है, उदयपुर में, इससे पहले बता चुका हूं। याद हो गया ना? अब ऐसे क्वेश्चन जब बनते हैं तो ऐसे याद हो जाते हैं, ऐसे भी क्वेश्चन बनते हैं, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। मानमोरी अभिलेख चित्तौड़ में है, चित्रांग मौर्य की जानकारी देता है, आप सबको पता है। बसंतगढ़ अभिलेख मैं इससे पहले बता चुका हूं, सिरोही में है, आप सबको पता है, कुंभा के द्वारा बढ़ाया गया था, पुनर्निर्माण भी कराया गया। और गटियाला शिलालेख जो है जोधपुर में है, बताया था आपको भी, जोधपुर, ठीक है। तो यह असुमेलित है, तो आंसर क्या हो गया, दो। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? तो कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता महेश थे। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के जो रचयिता थे वो महेश थे। पहले बता चुका हूं, शायद ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है जहां तक मुझे लग रहा है। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता महेश थे।
निम्नलिखित में से एक लिंग शिलालेख, एक लिंग शिलालेख चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी का लेखक कौन है? एक लिंग शिलालेख का कौन है? एक लिंग का मंदिर का निर्माण मेवाड़ के एकलिंग जी जो है, आपने कभी देखा हुआ, महाराणा प्रताप का एपिसोड भी आता है, उसमें भी अगर आपने कभी देखा है एकलिंग जी की जय ऐसे करके बार बार वो बोलते हैं, तो इसका मतलब यह है कि ये मेवाड़ में प्रचलन में है। ये तो चीज आपके समझ में आई जाएगी। और प्रारंभ में मेवाड़ की राजधानी जो थी वो कहाँ थी, तो उससे एक चीज स्पष्ट हो जाती है कि एकलिंग शिलालेख जो है एकलिंग के मंदिर में लिखा हुआ है, चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी का लिखा हुआ अभिलेख है ये, चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी का, और ये महेश्वर के द्वारा लिखा गया था, महेश भट्ट, जिसका हमने पहले भी जिक्र किया है, महेश भट्ट के द्वारा लिखा गया था ये। जगन्नाथ राय नहीं है, कणाकुंबा नहीं है, जगत सिंह भी नहीं है। तो एकलिंग शिलालेख उदयपुर में है और इसको जो लिखा गया था वो महेश्वर के द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि बरली का शिलालेख जो कि अशोक के काल से पूर्व का माना जाता है, अशोक के काल के पूर्व का, बौद्ध शासक अशोक जो था ना, अशोक मौर्य सम्राट अशोक, उसकी बात हो रही है। बरली का शिलालेख तो ये कहाँ पर अवस्थित है? जयपुर, जोधपुर, जयपुर टोंक, जयपुर टोंक, भीलवाड़ा या अजमेर। बरली का शिलालेख जो है हमें मिलता है अजमेर से। बरली का जो शिलालेख मिलता है वो अजमेर से मिलेगा हमें, और इससे हमें अशोक के काल से पूर्व का माना जा, जा, जाता है बरली के शिलालेख को। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन जो है वो है कि अधोलिखित अभिलेखों का सही कालक्रम चुनिए। अभिलेखों का कालक्रम चुनिए। अब देखो, अब आप लोगों का कुछ अभिलेखों का तो पता चल ही गया होगा कि कौन कौन सा अभिलेख का क्या क्या सही कालक्रम है। बताओ, बिजोलिया शिलालेख का मैंने कितना बताया था आपको? ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी। इसमें आरोही क्रम लिखा हो रहा है, ये ध्यान रखना, आरोही क्रम मतलब बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है। हाँ, नेमिनाथ सही है क्या? घोसुंडी अभिलेख और बुचकिला अभिलेख आठ सौ सॉरी आठ सौ पंद्रह, आठ सौ पंद्रह ईस्वी और दूसरी शताब्दी, द्वितीय शताब्दी।
तो गोसुंडी अभिलेख यानी कि सबसे पुराना अभिलेख कौन सा है? यहाँ पर गोसुंडी है। सबसे पहले आगे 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 आएगा, कौन सा आ गया? आगे आगे तीन। अब ये तो गलत हो ही गया, पहला तो गलत हो गया यहाँ पे, यानी कि तीन आगे आगे नहीं आ रहा है। सबसे पुराना अभिलेख यहाँ पे गोसुंडी द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व का है। तो यानी कि आप लोगों को भी ये इसलिए पता होना चाहिए कि इन चीजों के बारे में जानकारी जब तक नहीं रहेगी तब तक आप बता नहीं पाएंगे, है ना। इसलिए इनका समय याद होना बहुत जरूरी है, और समय याद होते ही फिर इस तरह का क्वेश्चन अगर कभी भी आता है तो आप आसानी से उसको सही कर पाएंगे। अगर इनमें से कुछ का भी आपको पता है तो एलिमिनेशन से क्वेश्चन सही हो जाता है। जैसे मैं बता रहा हूं आपको कोई गोसुंडी अभिलेख, तो गोसुंडी अभिलेख का समय क्या है? तृतीय शताब्दी ईसा पूर्व। इनकी द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व से है अगर है तो इसका मतलब सबसे पुराना है। अब सबसे पुराना सबसे पहले आएगा, आरोही क्रम पूछा गया है तो तीन नंबर है ही नहीं किसी में, तो ये इनमें पहले में तो नहीं है, इसका मतलब ये तो गलत हो गया। अब देखो आगे कि तीन इन तीनों में ही है, है ना, तो इसका मतलब दूसरा और ऑप्शन देखना पड़ेगा। फिर बुच बुच कला अभिलेख 815 ईस्वी का, तो यानी कि इनमें से कौन सा बैठ रहा है अब? अब तो दूसरे नंबर पे बुच कला ही आ रहा है, तो तीन और चार, तीन और चार जिसमें भी बैठ रहा है वही आंसर सही है। अब देखो तीन और दो आ रहा है इसमें, तो ये नहीं बैठेगा क्योंकि 815 ईस्वी का, इसके बाद तो एक नंबर आता है तब भी नहीं बैठेगा। तो चार जिसमें भी आएगा वही आंसर सही होगा। इसमें इसमें चार है तीन के बाद में, ये आंसर सही हो जाएगा, बाकी इसमें भी नहीं है तो ये भी आंसर गलत। तो ये एलिमिनेशन होता है क्वेश्चंस का सही करने का, और इसी के आधार पर आगे क्वेश्चन सही हो जाता है। गोसुंडी अभिलेख द्वितीय शताब्दी का है, बुचकला 815 ईस्वी का है। ये दो ऑप्शन आने से भले ही आपको दो नहीं पता है, लेकिन दो ऑप्शन आने से ही आपका एलिमिनेशन सही हो गया, क्योंकि पर यह एक्यूरेट होना चाहिए पहले कि सबसे पुराना कौन सा है, तभी तो आप इतने श्योर हो सकते हैं ना। तो इस तरह से क्वेश्चंस का सॉल्यूशन हम कर सकते हैं और बार बार प्रैक्टिस करेंगे, पढ़ेंगे अपने जुड़ के साथ में एक साथ, तो बहुत अच्छे से आगे कर पाएंगे। इसीलिए दोस्तों मैं क्लास जो ऑफलाइन क्लास होती है उसके साथ साथ आप लोगों को ऑनलाइन में कुछ कंटेंट देता हूं जो पढ़ाया गया है। मैंने ये सब चीज़ें ऑफलाइन क्लासेज में पढ़ाई पढ़ाई है सभी को, और उसके बाद में वहाँ से जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते थे या फिर प्रीवियस ईयर के एग्जामों में टीचिंग जो जितने भी अध्यापक भर्ती के एग्जाम थे उन सब में आए थे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, वहां से मैंने क्वेश्चन बना बना के आप लोगों के लिए डाले और इनका सॉल्यूशन भी दे रहा हूं। इससे स्पष्ट होता है कि थोड़ी सी मेहनत आप लोगों को करनी पड़ेगी। जो भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया है अब तक, जो भी चीजें आप लोगों को मैंने पढ़ाई है उस चीज को आपको पढ़ना ही पड़ेगा। और इसके साथ साथ में आप रेगुलर जुड़े रहेंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करते रहिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, तभी धीरे धीरे आप लोगों को आ, हमें सपोर्ट मिलेगा। क्योंकि जिस तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हो, मैंने तीन चार वीडियो डाले उनमें ही आप लोग काफ़ी ज़्यादा वेटिंग में रहते हो कि कब वीडियो आए, कब उसकी देखें उसको, तो मुझे अच्छा लगता है। और पढ़ते रहिए अपने सोर्सेज से भी। चलो तो देखते हैं इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख चित्तौड़ के आरंभिक इतिहास की जानकारी पर प्रकाश डालता है? मैंने आपको पहले ही पूछा, ये क्वेश्चन जो है बता चुका हूं ऑप्शन में आप लोगों को, ऑप्शन में मिलान में आएगा था, जिसमें से चित्रांग मौर्य की जानकारी देता है। चित्तौड़ में पहले जो है <clears throat> जो गुहिल शासक थे या फिर सिसोदिया वंश जो शासक था, उनसे पहले यहाँ पर मौर्य वंश का शासन था और चित्रांग मौर्य नाम का एक शासक था जिसने चित्तौड़ दुर्ग का निर्माण भी कराया था और उसकी जानकारी हमें मिलती है। वो किससे मिलती है मैं बता चुका हूँ। अचलेश्वर का अभिलेख यह तो नहीं मिलता है, यह सिरोही में है, इससे नहीं मिलता है, ठीक है, इससे नहीं मिलेगा। मानमोरी, सामोली, बिजोलिया भीलवाड़ा में है, इससे भी नहीं मिलेगा। यानी कि मानमोरी अभिलेख जो है इससे हमें चित्तौड़ के आरंभिक इतिहास, चित्तौड़ के आरंभिक इतिहास की जानकारी मिलती है। और चित्तौड़ में आरंभिक इतिहास में चित्रांग मौर्य की जानकारी, चित्रांग मौर्य की जानकारी, चित्तौड़ दुर्ग के निर्माण की जानकारी, चित्तौड़ दुर्ग के निर्माण की जानकारी यह भी इससे मिलती है। तो चित्तौड़ का प्रारंभिक इतिहास की जानकारी कहाँ से मिलती है हमें? चित्तौड़गढ़ दुर्ग से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, सॉरी मान मौर्य अभिलेख से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रशस्तियों को उनके समय अनुसार सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन ये चीजें मैं बता चुका हूं आप लोगों को कौन सी प्रशस्ति किस समय की है और आप आसानी से आंसर दे पाएंगे। तो बताइए इसमें से कौन सा सुमेलित है? प्रशस्तियों को उनके समय अनुसार सुमेलित, यानी कि सुमेलित करना है दोस्तों। ये कूट है और इनमें से सुमेलित करिए तो बताइए आपका क्या आंसर होगा इसमें से। रणकपुर प्रशस्ति, कुंभलगढ़ प्रशस्ति, राज प्रशस्ति, बीकानेर प्रशस्ति। बीकानेर प्रशस्ति बीकानेर के शासक राय सिंह जी के समय का है, ठीक है। इसके बाद में राज प्रशस्ति मेवाड़ के शासक राज सिंह जी के समय का है, नौ चौकी की पाल पर मिला है, संस्कृत में सबसे बड़ा अभिलेख है। कुंभलगढ़ प्रशस्ति है और रणकपुर पाली के जो जैन मंदिर है वहां पर उत्कीर्णित एक अभिलेख है, उसके बारे में ये जानकारी दी गई है। तो देखो रणकपुर प्रशस्ति का समय है चौदह सौ उनतालीस ईस्वी, ठीक है। एलिमिनेशन करना है। अब आप कूट को भी देखते जाइए कि पहला में तीन तो सही है हंड्रेड परसेंट, आपको अगर दो ऑप्शन सही आ जाते हैं ना, आपको दो ऑप्शन, यूपीएससी जो आईएएस का एग्जाम होता है ना उसमें इसी तरीके के क्वेश्चन होते हैं, मैक्सिमम 90% क्वेश्चन ऐसे होते हैं, और इन क्वेश्चंस में आपको बहुत डेप्थ में गहराई से नॉलेज का होना पता आ, पता होना बहुत जरूरी है फैक्ट के साथ साथ। अब देखो यहाँ पे आप खुद देखिए कि रणकपुर प्रशस्ति कहाँ मिलान हो चौदह सौ उनतालीस, ये सही है, एक्यूरेट है, मतलब यही इसका आंसर सही है। अब एक तो मेरे को लग गया कि यह आंसर सही है, तो आप लोगों ने लगा लिया। अब देखो कि ए में तीन है क्या, ए में तीन है, मतलब यही एलिमिनेशन बैठ गया। अब देखो आप खुद ही यही बैठ गया, इसका आंसर मुझे लगता है यही होगा। अगर ए में तीन है चौदह सौ उनतालीस ही आ गया तो इसका मतलब तीन एक चार और दो ये वाला जो ऑप्शन आएगा यही सही होगा, जहां तक मुझे लग रहा है। तीन किसी में भी नहीं है शुरू शुरू में। रणकपुर प्रशस्ति का जो समय है चौदह सौ उनतालीस, दैट्स क्लियर, ये बिल्कुल एक्यूरेट है, ये सही है। अगर ये सही है तो इसका मतलब आगे जो एलिमिनेशन करोगे वो इसी के आधार पर ठीक हो जाएंगे, अगर आपने ऑप्शन में दिया हुआ है, अगर कूट में इस तरीके का आपको मिल जाता है तो। तो देखो ये देखा आपने, इसका मतलब ये ऑप्शन सही हो सकता है। अब अपन और मिलान कर लेते हैं, अभी इसकी जान आगे सच्चाई का पता लगाते हैं कि क्या यह ठीक है क्या हमने जो आइडिया लगाया वो। तो देखो कुंभलगढ़ प्रशस्ति ठीक है, राज प्रशस्ति, अब ये बताइए मुझे राज प्रशस्ति का क्या समय है, राज प्रशस्ति का क्या समय है, आप मुझे बताएंगे कि राज प्रशस्ति किसके समय की है? मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के समय की है। और मेवाड़ के महाराणा राज सिंह का जो समय है वो है कब का? सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी का। तो एक और चीज देखो कि सी में चार है क्या? सी में चार है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है, दो तो मिल गए हमारे। अब अगर दो ही मिल गए तो ठीक है, इसका मतलब तो यही है कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति जो है, कुंभलगढ़ प्रशस्ति का जो समय होगा ये 1460। अब कुंभलगढ़ प्रशस्ति का मतलब कुंभलगढ़ का जो कीर्ति स्तंभ है उसके समय की बात हो रही है, उस पर जो अभिलेख उत्कीर्ण है उसकी ये बात है। तो आप सबको पता है कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति का समय है 1460 ईस्वी है ही है, है कि नहीं? इसीलिए मैं मिलान नहीं कर रहा था क्योंकि आप लोगों को दूसरी भी तो पता चले। तो 1460 ये भी सही हो गया। और अब क्या बचा है? अब तो यही बचा है, तो ये वैसे ठीक है पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी। तो ये एलिमिनेशन है दोस्तों, और इससे आपको पता चल गया लगभग पूरा ही। तो अगर आपका कूट के हिसाब से भी आप आंसर करते हो तो बहुत हद तक ये डिपेंड करता है कि आप दिमाग किस तरीके से क्लिक कर पाते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन बन गया ना ये तुम्हारे लिए। अगर एक भी क्वेश्चन आपको आ रहा था, रणकपुर प्रशस्ति आपको ज्यादातर लोगों को आता ही है कि इसका समय क्या है, चौदह सौ उनतालीस है। अगर ये आ रहा था तो बाकी अगर आपको नहीं भी पता था ना तो ये आप मार के आ सकते थे कि हाँ ये सही है। वो क्यों? वो इसलिए मार के आ सकते थे, बाकी में तो ये बैठ ही नहीं रहा ना, तीन तो कहीं पे भी नहीं है। अगर ये नहीं है तो इसका मतलब ये सही है, फिर तो मिल ही नहीं रहा है कहीं।
तो इसलिए यह आंसर सही है। रणकपुर प्रशस्ति चौदह सौ उनतालीस, कुंभलगढ़ प्रशस्ति का समय चौदह सौ साठ ईस्वी, राज प्रशस्ति का जो समय है सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी, बीकानेर प्रशस्ति पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी। बहुत महत्वपूर्ण और क्वेश्चंस में आपको मजा आएगा दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन लाऊंगा और आपका ठप से ठप एग्जाम भी आसानी से यूं क्रैक करके निकल जाएंगे आप, ज्यादा टाइम लगेगा नहीं आपको, गलत होने की बहुत कम संभावना है रहेगी। राजस्थान से प्राप्त सबसे प्राचीनतम सिक्के क्या कहलाते हैं, ये तो बता सकते हो आप, आसानी से बताओगे इसका तो यार। ठोक पींद के जिसको तैयार किया जाता है, है ना, जब किसी को मार दिया जाता है, है ना, तो वो क्या हो जाता है, आहत हो जाता है बेचारा, परेशान हो जाता है ना। जब किसी के दी जाती है अगर कोई भी चीज, या लकड़ी के मारा जाता है या किसी भी चीज के अगर अपन मारते हैं तो क्या होता है, वो परेशान हो जाता है, किसी जानवर को आहत यानी कि उसके घाव लग जाता है या फिर वो परेशान हो जाता है, पीटा जाता है, तो, तो वो आहत जो सिक्के हैं, सबसे प्राचीन सिक्के कौन से हो गए, आहत सिक्के। और इन्हीं सिक्कों को क्या कहा जाता है, पंचमार्क सिक्का कहा जाता है। यानी कि इस पर एक आ, किसी भी लकड़ी से या फिर किसी भी लोहे के जो रहता है उससे निशान करने के लिए इस पर ठप्पा लगाया जाता था और वो ठप्पा लगाने की वजह से पंच किया जाता था, यानी कि पंच हाथ से पकड़ के ठप्पा लगाया जाता था, पंच यानी मार्क यानी चिन्ह किया जाता था, हाथ से इस पर ठप्पा लगाया जाता है, इसलिए इनको हाथ सिक्कों को पंचमार्क सिक्का भी कहा जाता है। हाथ तो इसलिए कहा गया क्योंकि मारकर यानी कि पीट कर इनके दी जाती थी जोर से, है ना, चांदी के सिक्के होते थे एक्चुअली ये, तो इन पे जोर से निशान लगाने के लिए जोर से ठप्पा लगाया जाता था और उसका निशान हो जाता था, इसलिए इनको हाथ सिक्के, पंचमार्क सिक्के, क्योंकि हाथ से पकड़ते हैं और मार्क चिन्ह हो जाता है तो इसलिए उनको पंचमार्क सिक्के भी कहा जाता था। और इनमें अखेसाई, चांदोड़ी, कलदार ये नहीं है कोई भी। पंचमार्क सिक्के जो है बैराट से मिले दोस्तों, ये भी महत्वपूर्ण है, बैराट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोडिया क्या है, महत्वपूर्ण है, क्या बता सकते हो कोई डोडिया क्या है? जल्दी आंसर दो इसका। डोडिया क्या है? स्त्रियों का कर्णाभूषण है क्या, यानी कि स्त्रियों के कान का आभूषण है क्या डोडिया? जहां तक मुझे लगता है कान का आभूषण होना चाहिए, है ना, कान का आभूषण होगा। बताओ देखिए क्या हो सकता है। ओढ़ने का वस्त्र है क्या, चादर है क्या, या फिर जैसलमेर राज्य का प्राचीनतम सिक्का है क्या? डोडिया स्त्रियों का कान का आभूषण होना चाहिए, बताओ जल्दी जल्दी बताओ। देख दोस्तों, डोडिया जो है ना, ये जैसलमेर के राज्य का प्राचीनतम सिक्का है। डोडिया जैसलमेर राज्य का एक प्राचीनतम सिक्का है जिसको डोडिया कहते थे, तो बहुत महत्वपूर्ण है, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है।
नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म मुद्रा है और जारी करता सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है। देखो इसमें यह चीज है कि किस क्षेत्र में, जैसे मेवाड़, मारवाड़ या फिर जो भी ये क्षेत्र होता था, इस क्षेत्र में उसको क्या कहा जाता था, समझ रहे हो आप। तो उस क्षेत्र में जो सिक्के होते थे उनका नाम रहता था, जयपुर के सिक्के को जैसे जहाड़शाही कहते थे, इस तरीके से नाम होते थे। तो उस क्षेत्र में जो जारी करने वाले भी उस क्षेत्र के शासक होंगे, उनके बारे में, उस वंश के बारे में बात की गई है। तो झाड़शाही सिक्के जो है जयपुर में थे, बिल्कुल सही है। विंशोपक्ष चहमान चाहमान वंश में थे, ठीक है ये भी। विजय शाही सिक्के, डब्बू शाही सिक्के बताइए। अब इसमें ये दो चीजें सही होगी दोनों, इन दोनों में से आप बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है। इनमें से विजय शाही जो सिक्का था यह जोधपुर राज्य में प्रचलित था, जोधपुर राज्य में विजय सिंह के द्वारा शुरू किया गया था। तो इस ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, बीकानेर, तो यानी कि ये गलत हो जाएगा। डब्बू शाही सिक्के मारवाड़ में ही प्रचलित थे, इसका मतलब दोस्तों इसमें जो आंसर होगा विजय शाही। क्वेश्चन क्या रहे कि कौन सा सुमेलित नहीं है, मुद्राओं का नाम है इधर, तो ये मुद्रा का नाम है मतलब सिक्कों का नाम है, और ये जारी करता शासक का नाम है, वंश का नाम है, ठीक है। अगर ये नाम हो गया तो इसका मतलब ये क्या आएगा, झाड़शाही जयपुर में, विंशोपक चौहान में, विजय शाही बीकानेर में, सॉरी बीकानेर में नहीं है, जोधपुर में आएंगे, विजय सिंह के द्वारा शुरू किया गया था। डब्बू शाही मारवाड़ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि डिंगला, भिंडरिया और नाथद्वारिया क्या है। डिंगला, भिंडरिया और नाथ द्वारा, नाथ द्वारिया क्या है। मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्के, मेवाड़ की दरी पट्टियों के नाम, मेवाड़ की ओढ़नियों के नाम, मेवाड़ के राजस्व करों के नाम। डिंगला, भिंडरिया, नाथद्वारा बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, RAS Assistant Professor जो आने वाला एग्जाम है उसके लिए, और टीचर के जितने भी एग्जाम हो सकते हैं, School Lecturer कोई सा भी, उसके लिए ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन जो है आएंगे, पूछे जाएंगे, बहुत महत्वपूर्ण है ये। डिंगला, भिंडरिया और नाथद्वारिया क्या है? तो दोस्तों मेवाड़ में दरी पट्टियों के नाम है क्या, बताओ? नहीं है। मेवाड़ में प्रचलित सिक्कों, तांबे के सिक्कों का नाम है क्या? मेवाड़ की ओढ़नियों के नाम है क्या? या फिर मेवाड़ के राजस्व करों के नाम है क्या, बताइए। इसमें आंसर आ जाएगा कि मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्कों को डिंगला, भिंडरिया और नाथद्वारिया कहा जाता था। बहुत महत्वपूर्ण है, मेवाड़ के जो सिक्के प्रचलित थे उनका नाम था डिंगला, भिंडरिया और नाथद्वारिया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि प्रा, प्राचीन राजस्थान की मूर्तिकला की प्रतीक नाद की शिव प्रतिमा किस जिले में मिली है? बहुत महत्वपूर्ण है और आज का लास्ट क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन भी है और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जल्दी इसका आंसर दीजिए दोस्तों और जल्दी से आंसर दीजिए इसका। राजस्थान, प्राचीन राजस्थान की मूर्तिकला का प्रतीक नाद की शिव प्रतिमा, नाद की शिव प्रतिमा कहाँ से मिली है? चित्तौड़, उदयपुर, कोटा। कोटा आंसर हो सकता है क्या? कोटा से भी शिव मंदिर बहुत है, कोटा में भी। क्या सही हो सकता है? नहीं, इसमें आंसर आ जाएगा अजमेर। अजमेर से नाद की शिव प्रतिमा मिली है, प्राचीन राजस्थान की मूर्तिकला के प्रतीक मानी गई है और नाद की शिव प्रतिमा है ये। तो आज के क्वेश्चन में जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे आज के, वो पूरे के पूरे यही थे और इसी लेवल के क्वेश्चन आपके लिए ले जाएंगे डेली, और डेली क्लास होगी आपकी ज्योग्राफी, राजस्थान history, ज्योग्राफी की भी, इसके साथ साथ और भी जो सब्जेक्ट है उनकी क्लासें आपके लिए यहाँ पे डाल दी जाएगी, रेगुलर क्लासेज होगी। तो दोस्तों अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ SHARE करिए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। साथ ही इसमें महत्वपूर्ण चीज ये है कि सोमवार से REET का जो बैच है, ऑफलाइन बैच भी स्टार्ट हो रखा है। सोमवार से REET का ऑफलाइन बैच स्टार्ट होगा। आप जितने भी दोस्त हैं या फिर आपके सर्किल में जितने भी है वो आप कोर्स परचेज कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं, क्लास ले सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये है कि हमारे पास में जो टीम है वो एक से बढ़कर एक है, ऐसा नहीं कि बोलते हैं करते क्या है, है ना। यहाँ पे जो क्लास में आप कुछ क्वेश्चन देख लीजिए, क्लासेस देख लीजिए, इसके साथ आप ऑफलाइन क्लास देखिए एक बार, इससे पहले के बैच में निकल चुका जो बैच और ये दूसरा बैच चलेगा REET का, इसमें आप जो भी दोस्त आप लेना चाहते हो ले सकते हैं। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ में और SHARE भी करते रहिए। Thank you, धन्यवाद।